ये hair oil बालों को काला करेगा, मजबूत बनाएगा, चमकदार बनाएगा और साथ के साथ बालों की कंडीशनिंग करेगा। Hello everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing great. आज मैं आपके साथ ये hair oil recipe share कर रही हूँ जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। ये मेरे यहाँ पे वाइट हेयर हो चुके थे, लेकिन ये ऑयल यूज़ करके मैंने इन्हें ब्लैक कर लिया है। आप भी बनाकर देखिए और यूज़ करके देखिए। हफ्ते में आपको दो से तीन बार ये लगाना है और देखिएगा आपके वाइट जो हो चुके हैं ना बाल, वो भी आपके ब्लैक हो जाएंगे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें एक लोहे की कढ़ाई चाहिए। वैसे तो आप कोई भी कढ़ाई ले सकते हो, अगर लोहे की है तो बहुत बढ़िया है। उसके बाद इसमें डालना है आपने sarson ka tel. एक कप आपने sarson ka tel ले लेना है। अगर आप नारियल का तेल यूज़ करते हो या पसंद करते हो तो आप वो भी ले सकते हो। अब वन कप जो है इसमें मैंने डाल लिया है sarson ka tel. अब इसमें हमने ऐड करनी है कुछ चीज़ें जो घर में भी हम बना सकते हैं। आंवले को कद्दूकस करके अच्छे से आप उसे सुखा के पाउडर बना सकते हो, या फिर आप ऑनलाइन या रेडीमेड आपको पैकेट में मिल जाता है आंवले का पाउडर, तो वो आपने ले लेना है। यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून जो है आंवले का पाउडर डाल लिया इसमें। तीसरी चीज़ इसमें ऐड करेंगे नेचुरल हीना, मतलब जो सिंपल पाउडर होता है ना मेहंदी का, वो आपने ले लेना है। यहाँ पे टू टीस्पून या फिर एक बराबर मात्रा में दोनों चीज़ें आप ये डाल लें। मेहंदी वैसे तो रेड कलर देती है, बट इन चीज़ों के साथ मिलकर ये हमारे बालों को बहुत ही प्यारा सा ब्लैक कलर देगी। अब चौथी चीज़ जो ऐड करनी है वो है मेथी दाना। तो मेथी दाने का पाउडर जो है ना आपने लेना है वन टीस्पून। अब मेरे पास पाउडर नहीं था तो मैंने ये मेथी दाना लिया, इसको अच्छे से ग्राइंड करके छान लेंगे तो ये बहुत प्यारा सा पाउडर हमारे पास आ जाएगा और हमारे बालों के लिए ये बहुत ही यूज़फुल है। हर एक रेसिपी में आप इसे यूज़ कर सकते हो अपने बालों के लिए। सबसे पहले तो ये बालों से डैंड्रफ हटाएगा, उसके बाद बालों का झड़ना रोक देगा, बालों को बढ़ाने का ये काम करेगा। साथ के साथ बाल बहुत ही मोटे, घने और मजबूत और बहुत ही खूबसूरत हो जाएंगे। तो बहुत अच्छे से ये देखिए मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। इसको छानने के बाद एक बॉटल में इसे स्टोर कर लेंगे और जब भी कोई अपने बालों के लिए रेसिपी बना रहे हैं तो उसमें वन टीस्पून ये ऐड कर लेंगे, बहुत ही बेनिफिशियल होगा। ये सारी ही चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी है। ये जो sarson ka tel है इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है, बालों का टूटना रुक जाता है, ब्लड सर्कुलेशन सुधरता है, इससे बालों की कंडीशनिंग होती है, डैंड्रफ दूर होती है, hair growth बढ़ती है। दो मुँहे अगर बाल हैं वो कम हो जाएंगे, सफ़ेद बालों से आपका बचाव हो जाएगा। आंवला पाउडर में विटामिन सी बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, जिसकी वजह से कोलेजन बूस्ट होता है, स्कैल्प हमारा healthy होगा और साथ में हमारे बाल मजबूत होंगे और काले घने लंबे होंगे। ये चारों चीज़ें बहुत ही अच्छे से मिक्स करके हमने इसे पकने के लिए रख देना है। तो ये जो लोहे की कढ़ाई हमने ली ना, इसी में पकने के लिए रख देंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पे आपने पकाना है इसे।
और ये देखिए जैसे ही इसे पकता जाएगा ना, इसमें झाग आएगी, थोड़ी-थोड़ी झाग आती रहेगी और हल्की-हल्की खुशबू आने लगेगी। पाँच मिनट तक आपने इसे पकाना है, मतलब जलाना नहीं है इसे, बहुत आराम से इसे पका लेंगे। जब आपको लग रहा है कि हाँ ये पकने ही वाला है तो आपने फ्लेम जो है बंद कर देनी है। उसके बाद इसको ऐसे ही रहने दें और एक रात को इसे ऐसे ही छोड़ दें। पूरी रात के लिए आपने इसे ढक के रख देना है और मॉर्निंग में इस तरह से किसी मलमल के कपड़े में छान के इसे बॉटल में स्टोर कर लेंगे। अब ये जो पाउडर है ना, ये भी आपने इसी तरह से इस कपड़े में डाल देने हैं। जो भी जितना भी पाउडर आता है ऑयल में उतना ले लेना है और जो बच गया उसे आप फेंक सकते हो। अभी ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने ये ऐसे निचोड़ लिया इसको और ये डाल लिया मैंने इसे बॉटल में। अब ये ऑयल हमारा रेडी हो गया है। इसे हमने अपने स्कैल्प पे, बालों पे बहुत अच्छे से लगाना है। बहुत ही बढ़िया ऑयल है, बालों को काला करेगा, घना करेगा, ग्रोथ देगा और सिल्की बनाएगा। वन टीस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ कैस्टर ऑयल। अगर आपके पास है तो ठीक है, ये ऑप्शनल है, नहीं है तो रहने दें, ये खुद में ही बहुत ताकतवर ऑयल है। अब जो अगर आपने डाला कैस्टर ऑयल तो बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे, क्योंकि कैस्टर ऑयल थोड़ा हैवी होता है, वो नीचे बैठ जाता है, तो बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। जब भी यूज़ करना है इस तरह से किसी कंटेनर में ले लें आप तीन से चार चम्मच और पहले मिक्स कर लेना अच्छे से। उसके बाद आपने ये देखिए ऐसे ही आपके पास आ जाएगा। और अब देखिए आपने इसे करना है अपने स्कैल्प बहुत अच्छे से मसाज। इस तरह से बालों को हटाते हुए आपने स्कैल्प पे बहुत अच्छे से लगा लेना है, ये बालों में भी लगा लेंगे। और वीक में अगर आप टू से थ्री टाइम भी इसे यूज़ कर लेते हो ना, तो आपके अगर बाल सफ़ेद हो रहे हैं या सफ़ेद हो चुके हैं तो वो ब्लैक हो जाएंगे। मतलब एक महीने में आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलने वाले हैं, आपको पता चल जाएगा कि बालों में फ़र्क आ रहा है। एक ऑयल मैंने आपके साथ और भी शेयर किया था जिससे बालों की ग्रोथ बढ़ती है। अगर बाल निकल चुके हैं कहीं से तो वहाँ पे बाल दोबारा से आ जाते हैं। तो ये जो स्टार्टिंग का पोर्शन है ना फोरहेड के पास, यहाँ से बाल जो है ना ख़त्म हो चुके थे, लेकिन मैंने वन मंथ उस ऑयल का यूज़ किया है, बहुत ही अच्छे से जो है ना छोटे-छोटे हेयर्स मेरे को दिखाई दे रहे हैं। तो मैं अभी कंटिन्यूसली उसे लगा रही हूँ, तो वो भी आप ऑयल यूज़ करके देखिएगा। ये ऑयल आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स देंगे, लेकिन आपको जो है ना कंटिन्यूसली इनका यूज़ करना है। हफ्ते में दो से तीन बार तो आप इस तरह से मसाज करें, बालों में बहुत अच्छे से ये ऑयल लगाएं। पहले आपने स्कैल्प पे अच्छे से लगा लिया, उसके बाद बालों को भी नहीं छोड़ना है, बालों में भी इसी तरह से आपने बहुत अच्छे से मसाज कर देनी है। उसके बाद ये जो स्कैल्प है ना, इसमें भी हल्के-हल्के हाथों से इस तरह से मसाज कर लें ताकि ब्लड सर्कुलेशन बढ़े। इस तरह से चंपी करने से डैंड्रफ हमारी ख़त्म हो जाएगी, खराश है स्कैल्प पे, रूखापन है वो दूर हो जाएगा। चंपी करने से जो है ना बालों का झड़ना कम हो जाता है, स्कैल्प के पोर्स खुलते हैं और जो स्किन के अंदर ऑयल जब जाता है ना तो हमारे सर का दर्द, तनाव, जो भी स्ट्रेस है वो भी ख़त्म होता है। I hope आपको ये ऑयल ज़रूर पसंद आया होगा, बनाकर ज़रूर देखिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही, तब तक के लिए take care and good bye.